Hello everyone, welcome to Learnerby, I am Shivani Chauhan, इस वीडियो में हम लोग दिखेंगे Class 10th English की बुक का Chapter 8, Mitchell the Otter और ये जो chapter है, ये लिखा है Gavin Maxwell ने और in fact ये chapter ही नहीं, इनकी पूरी एक किताब है उसके उससे ही ये chapter लिया गया है, तो Gavin Maxwell जो है वो रहते हैं एक cottage में, मतलब एक छोटा सा जोपड़ा या फिर आप कह सकते हैं घर में Camo Fierna में, जो की है West Highland Scotland में, तो Camo Fierna जो है एक वो जगा है Scotland के पास उनके पास एक dog था Johnny, जिसकी death हो गई थी, तो वो काफी जदा परिशान हो गए थे, उसके अपने dog की death से, तो वो काफी सोचते हैं कि उन्हें फिर उसके बाद एक pet रखना चाहिए या नहीं रखना चाहिए, उसी के बारे में पूरा एक chapter है, डॉक के बारे में नहीं ये है 1956, I traveled to Southern Iraq, तो 1956 के starting में ये Southern Iraq को गए थे, जो writer है, by then it had crossed my mind that I should like to keep an otter instead of a dog, तो उस समय पर जब ये Southern Iraq में गए हुए थे 1956 में तब इनके दिमाग में आया कि इनको एक pet रखना चाहिए, ना कि एक dog बल्कि एक otter, डॉक की बजाए ने otter एक pet रखना चाहिए, and that camufriana ringed by water a stone's throw from its door would be an eminently suitable spot for this experiment, तो camufriana जहां पर वो रहते थे, वो एक ringed by, मतलब वहां पर एक gold सा, या फिर आप समझ लीजे, water space था, महां पर काफी सारा पानी था, मतलब stone throw, जहां पर उनका घर था, उससे अगर पत्थर मतलब stone throw का मतलब होता है, काफी साथा पास में था, उनके घर से, जहां पर water available था, और जो, यह होते हैं, otter, यह कहां रहते हैं, यह पानी में रहते हैं, तो यह dog की बचाए, एक otter भी पाल सकते थे, तो यह जो experiment यह करना चाहते थे, otter को पालने का यह काफी अच्छा रहता क्योंकि वहाँ पे, काफी सारा पानी था, और वह अराम से otter पाल सकते थे, when I casually mentioned this to a friend, he as casually replied that I had better get one in the tigris marshes for there, there were as common as mosquitoes, तो फिर इनके अपने फ्रेंड को यह बात बताते हैं, कि इनको एक otter पालने का मन है, तो इनके फ्रेंड को कहते हैं, कि इनको tigris के marshes से बोलाना चाह वाली region में बहती है, marshes जो है, उस area को कहते हैं, जो दल-दली इलाका होता है, तो tigris के marshes में otters काफी सदा common है, बहां से otters मिल जाएंगे, ऐसा इनके फ्रेंड ने इनको कहा, वहाँ पे ऐस इतने common है otter, जैसे कि mosquito जैसे मच्छर होते हैं, इस तरीके से वहाँ पे otters होते है and were often tamed by Arabs, tamed मतलब domesticate कर लिये जाते हैं, फिर पाले जाते हैं, जो अरब मतलब उस region के लोग जो तो ने अरब कहते हैं, तो जो अरब के लोग हैं, वो काफी पालते हैं otters को, we were going to Basra, to the consulate general to collect and answer our mail from you, और अरब तो इस समय पर, यह कहाँ पर है Basra, Basra वहाँ पे है, इराक में Basra में है, यह तो consulate general, जो जैसे की foreign embassies होती है, embassy क्या होती है, जहाँ पे, जैसे की suppose करिये, इंडिया में काफे सारे देशों की embassies हैं, तो वहाँ के जो लोग है, जैसे इंडिया में suppose करिये कि कोई America के लोग रह रह रहे हैं, काम के लिए, किस भी वज़े से, तो इंडिया से Basra में भी consulate journal के पास जाते है, consulate journal embassy के एक officer होते हैं, तो जो writer है, इनके पास जाते हैं, और फिर देखते हैं, क्योंकि writer तो यॉरप के होते हैं, बट कुछ समय के लिए Basra में होता है, तो फिर पता करने चाहते हैं, कि इनके पास कोई mail तो नहीं आया है, यॉरप से, क्यों इनके जो friend का mail था, वो तो आगया था, consulate journal के पास, बट राइटर का mail नहीं आया था, I cabled to England, cable का मतलब होता है, उस समय पर telegraph पेजा जाता था, मतलब आप छोटा सा एक sentence लिख करके अपना message भेज सकते थे, तो वो होता था, cable, तो cable किया नोने England को, and when three days later, nothing had happened, फिर तीन दि कर लिया जाए, तो भी telephone पहले क्यों नहीं किया गया, क्योंकि यह पुराना समय telephone करने था, असान ही हो था, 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 पहना, the call had to be booked 24 hours in advance, तो अगर आपको किसी को phone करना है, तो 24 गंटे पहले आपको अपनी call को book करना पड़ेगा, on the first day, the line was out of order, तो पहले दिन जो है, वो ठीक से काम नहीं कर रही थी, second day exchange बंद था, क्योंकि कोई religious holiday था, तीसरे दिन जो है, कोई और breakdown, कुछ और दिक्कत आ गई थी, तो इनका friend जो है, वो जा चुका था, वहां से, and I arranged to meet him in a week's time, तो अपने friend से एक हफते में मिलने वीवाले थे, five days later, my mail arrived, और बास दिन बाद इनका जो mail आना था, वो आ गया, I carried it to my bedroom to read, तो इनका mail आ गया, फिर अपने bedroom में लेकर के जा रहे थे, उसको पढ़ने के लिए, and there squatting on the floor, तो squatting का मतलब क्या होता है, कुछ ऐसा हिल टाइप करा था, मतलब फ्लोर पे ऐसा लग रहा था, कि कुछ गरबड जैसी हो रही है, क पैठे हुए थे, beside them, ले a sack, मतलब एक जैसे sack कटा जैसा हो, that squimmed from time to time, sack होता है, a bag, squim का मतलब होता है, twist and wriggle, मैं sorry, squatting or swim, squim में confused हो गए थी, so squat का मतलब होता है, squatting का मतलब होता है, sitting, okay, squatting का मतलब sitting, and squim, squim का मतलब होता है, twist, मतलब टेढ मेरा हो रहा था, एक देखे क् जब राइटर जो है, अपने रूम पे पहुंचे अपने बेल को लेगर के, तो इन्होंने देखा कि तो अर्भी लोग वहाँ पर बैठे हुए है, और जमीन पर क्या है, एक कटा रखा हुआ है, वो कटा काफी हिल रहा है, squimmed from time to time, they handed me a note from my friend, here is your order, और जो अर्भी लोग begin a phase of my life that has not yet ended and may for all I knew not end before I do, तो फिर ये कहते हैं कि उस समय पर मैंने क्या किया, वो sack मैंने खोला, और फिर मेरी life का ऐसा phase मतलब शुरू हो गया, जो अभी तक खतम नहीं हुआ है, और जब तक ये writer लिख रहे है, तब तक तो इनकी life से वो phase खतम नहीं हुआ है, और ये कहते हैं कि शायद ये phase कभी भी खतम नहीं हो जब तक इनकी पूरी life रहे, पूरी life मतलब ये वाला जोब इनका experience से बताने वाले हैं, वो चलेगा, तो ये आगे बताते हैं, it is in effect a threldrom to otter, sorry, an otter fixation, तो इसका क्या मतलब है, तो जो threldrom है इसका मतलब होता है, under the control of somebody, मतलब slavery, it is an effect a threldrom to otter, तो मतलब जैसे an otter fixation, तो fixation का मतलब होता है, strong attachment that I have since found to be shared by most other people who have ever owned one, तो मतलब ये है कि इस तरीके से ये attachment इनका हो गया था, otter से, जैसे इनोंने back खोला, तो एक नया phase इनकी life का start हो गया, वो phase इनका अभी तक खतम नहीं हुआ था, actually ये phase जो था ना, वो being under the control of otter, क्योंकि जो फेस था, ये life का, अभी otter के control में होने वाला था, otter से काफे साथ इनका attachment हो गया था, life उसके साथ रह रहा के और काफे उससे प्याज ऐसा करने लगे थे, the creature had emerged from this sack on the spacious styled floor of the consulate bathroom resembled most of all a very small medievally conceived dragon, तो इसमें क्या है कि जो creature था, मतलब वो जो otter था, वो एकडम से spacious style, जो बड़िया सी, मतलब बड़ी सी जो tiles थी उस रूम में, उस पर वो ऐसे रेंग ने लगा, मतलब और ऐसा लग रहा था, जैसे पुराने जमाने में, जो dragon को resemble किया जाता होगा, मेडिवल टाइम में, उसमें जैसे कि कोई dragon निकल किया आ गया, उस तरीके से व From the head to the tip of the tail, he was coated with symmetrical pointed scales of mud armor between whose tips was visible in a soft velvet fur like that of a chocolate brown mole, तो देखे इसका क्या मतलब है, तो अब इसमें राइटर बताते हैं कि वो किस तरीके का दिख रहा था, तो मतलब सार से लेकर कि पूछ तक वो पूरी तरीके से, मिटी से, लदा हुआ था, मतलब ऐसा था, अर्मर गया होता, एक प्रोटेक्टिव कवरिंग होती है, तो उसके जो स्केल्स थी, मतलब जितनी भी उस पर लेयर थी, वो पूरी की-पूरी मिटी से डखी हुई थी, और मिटी की वजए से ऐसा लग रहा था, उसका रंग बिल्कुल चॉकलेट, मतलब ब्राउन कलर का होता है, इस तरीके क वो लग रहा था, और फिर उसके बाद उसने खुद को हिलाया, जब उसने खुद को बहुत तेज हिलाया, तो राइटर ने एकस्पेक्ट किया था, कि बहुत सारी धूल निकलेगी और वो पूरा-पूरा साफ हो जाएगा, बट लगवग एक महीना राइटर को लगा, उसक अनोन टू साइंस, तो मतलब जो मिजबिल था इनका जो ओर्टर था, वो ऐसी रेस थी ओर्टर की जो पहले साइंस को पता ही नहीं थी, तो जूलोजस्ट ने उनका काफी लंबा नाम दिया, लुट गे लिया, जो बी है, मैक्सवेली है, या फिर इसको मैक्सवेल ओर कहा ज था, ना ही वो दोस की तरह वेभार कर रहा था, तो मतलब अलूफ का मतलब होता है, कीपिंग अ दिस्टेंस, मतलब राइटर से थोड़ा अलग-अलग सा था, और जादा उनकी तरफ धान नहीं दे रहा था, चूसिंग तो स्लीप उन दे फ्लोर ऐस फार इस फार इस फार इ तो अगले एक दिन तो वह जमीर परी सोया, फिर अगले दिन रात को वह बैट पर चड़कर के आ गया, और राइटर के कोनी, क्रुक्स ओफ नीक मतलब होता है, कोनी का पीछे वाला कोनी कह रहा हूँ, जो पैर के घुटना होता है, गुटने के पास वह आकर के सो गया, और तक सोता रहा है, जब तक सुभह जो सर्वेंट है, वो टी नहीं लेकर के आ गए, मौर्निंग में, दूरिंग दर डे, ही बिगें तो लूस अपथी, एंड तेक अइन, मच तू इन इंटरस इन इस सराउंडिंग, तो जो अपथी थी, उसकी लैक ओफ इंटरस था, अन्वि लीट तू दा बाथरूम, तो एक बोडी बेल्ट मतलब जैसे बना दी, बोडी बेल्ट जैसे की होती है, टॉक्स की होती, इसी तरीकी की बेल्ट टाइप की इन्होंने राइटर ने बना दी, अपने जो मिच बिल था इनका नेक की अराउंड उसके बांजने के लिए, और बाथरूम की तरफ ले गए, फिर वो बाथरूम में ले गए थे, तो फिर प्लंच कर रहा था, पानी में रोल कर रहा था, तो काफी देर तक जो ओटर था, वो पानी में खेलता रहा, शुटिंग अपन दाउंद दाउंद अफ बाथटब अंडर वाथर अंडर अंडर बैठ करके कर रहा था, this I was to learn is a characteristic of otter, every drop of water must be so to speak extended and spread about the place, तो यह कहते है कि otter के बारे मैं यह सीखा कि वो कितना चप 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 करता है, और जितनी भी जो पानी होता है, वो किस तहीके से उसको हर तरफ एक एक डॉप को फिला देता है, a bowl must be at once be overturned, और if it is will not to be overturned, be set in and sploshed in until it overflows, तो इसका क्या मतलब है, इसका देखिए, यह मतलब है, तो जो राइटर दे ना, उन्होंने otter के बारे में यह सीखा, जब इन्होंने bath tub में देखा, कि otter को उन्होंने bath tub में चोड़ दिया, पानी के साथ, फिर देखा कि otter पानी को हिलाय जा रहा, हिलाय जा उसको लगता है, अगर पानी रुका हुआ है, तो वो बिल्कुल वेस्ट पानी है, वो उसको प्रोवोक करता है, मतलब उसको उसको गुसा सा करने लगता है, पानी के ऊपर otter अगर वो चल नहीं रहा होता, तो यह तो move नहीं कर रहा होता, फिर two days later, तो दिन बाद, मिजब escaped from my bedroom as I entered it, and I turned to see his tail disappearing around the bend of the corridor that led to the bathroom, तो दो दिन बाद, जो मिजब था, वो इनके बाथरूम से बहार निकल गया, बेडरूम से बहार निकल गया, और ऐसा लग रहा था कि उसकी जो टेल है, वो बेंड हो रही है, corridor की तरफ, और there was a bathroom at the end of the corridor, corridor जो था जैसे कि रूम के बार corridor ह उसके end में बाथरूम था, और जब ये बाथरूम में पहुंचे तो इनों ने देखा कि मिजब बाथरूम में पहुंचे तो इनों ने देखा कि मिजब बाथरूम में पहुंचे तो इनों ने देखा कि मिजब बाथरूम में बाथरूम में पहुंचे तो इनों ने देखा क यो बार्ट तब में फंबलिंग, फंबलिंग होता है, ट्राइंग टू सम्थिंग इन अ क्लम्जी में, बहुत ही खराब तरीके से वो टाप्स को अपने पॉस से खूलने की कोशिश कर रहा था, फिर राइटर कहते हैं, I watched amazed in less than a minute, he had turned the tap far enough to produce a trickle of water and after a moment or to achieve the full flow, मतलब थोड़ी इनोंने कहते हैं कि उसने तंकी खोल ली थी, जो नल था खोल लिया था, और उसमें से पहले ट्रिकल था, मतलब भूती कम कम पानी आ रहा था, फिर धीरी-धीर से पूरे फ्लो में पानी आने लगा था, ये देख करके अमेज हो गय थे, राइटर चॉकर ने, म पहली बार तो मेजबिल ने खुद से खोल ली थी, बट आगे की occasions मेजबिल को बड़ी तिक्कत हुई थी, वो मतलब इरिटेट हो जाता था, चिटरिंग, साउंड और चिटरिंग करता था, आवाज निकाता था, जीब सी इरिटेशन वाली, क्योंकि टाप उससे खुलती ही नहीं थी, पहले तो उससे टाप खोल ली थी पहली पार में, बाद में जब दुबारा कई occasions पे मिजबिल ने टाप, मिजबिल कौन है, ओर्टर ने जब टाप करनने की कोशिश करी थी ना, तो उससे होती ही नहीं थी, तो मिजबिल कौन है, मिजबिल, तो ये राइटर कहते है कि दीरे-दीरे मिजबिल अपने आप ही मेरे पास आने लगा था, वो ट्रेन हो गया था एक तरह से आने के लिए, he spent most of his time in play, he spent hours shuffling a rubber ball round the room like a four-footed soccer player using all four feet to dribble the ball, तो मतलब दीरे-दीरे वो train हो गया था, फिर वो बाल के साथ खेलता रहता था और जो soccer player होता है, जैसे कि वो पैरो से बाल को मारते है, तो यह ऐसा करता है जैसे कि फोपोत का कोई player हो और वो बाल को पूरे के पूरे रूम में क्या कर रहा था घुमा चौण तरह मुविंग तो पूरे के पूरे रूम में जैसे ज़ने कर रहता था जगल कर रहता था, उसके साथ खेलता रहता तो आगे हैस में गवाल एंधा अल्सो गुड थो इड़ा तो फिक भी देता था विद पावरफुल फिलेक ऑफ देनक तो उप्राइजिंग डिस्टेंस तो फिलेक का मतलब होता है कुईक लाइक लाइट मुव्मेंट तो फिक भी देया करता है काफी तेजी से बॉल मार्बल ड्रॉप नहीं करता था गेम खेलते हुए इस बैली वोज वाइडन फ्लैट और इसकी जो बैली दीज का पेट था वो काफी ज़दा चौड़ा था और फ्लैट सा था और ये काफी ज़दा लेट करके मार्बल से बहुत ही मजे से खेला करता था तो हमने इसकी दो पार्ट देख लिए हैं अब इसका जो थार्ड और फोर्थ पार्ट है न वो हम आगे आने वाले वीडियो में कवर कर लेंगे तो कैसा लगा वीडियो जुरू बताईएगा अच्छा लगा तो लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब करिए अपने फ्रेंज के साथ शेयर करिए थेंक यू